अस्सलाम वालेकुम student, this is your physics teacher Mohammad Kashif Anees और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक टॉपिक जिसका नाम है Organ Pipe। अच्छा भाई, इससे पहले हम लोग जो है अब तक ये देख चुके हैं कि fundamental frequency क्या होती है, हार्मोनिक्स क्या होते हैं और ओवरटोन्स क्या होते हैं और उनके अंदर लूप्स की मदद से आवाज़ कैसे प्रोड्यूस होती है। अब हम वही चीज़ें जो हमने पहले स्ट्रिंग पर अप्लाई की थी, अब हम एयर की मदद से अप्लाई करेंगे Organ Pipe पर। Organ Pipe क्या होते हैं? आगे बात जैसे फ्लूट होती है जिसमें एक बा-, जिसको आप बांसुरी कहते हैं, उसमें जब हवा को ब्लो करवाएं तो हवा का जो पैटर्न होता है वो उसके अंदर क्या क्रिएट करवाता है, साउंड क्रिएट करवाता है। नॉर्मली आपने एक चीज़ देखी होगी या एक चीज़ पढ़ी भी होगी, जिसे हम कहते हैं रेजोनेंस ट्यूब, जिसमें हम ट्यूनिंग फोर्क को बजाते हैं, उसमें से एक रेजोनेंस का साउंड आता है, इको का साउंड आता है, वो भी बेसिकली एक Organ Pipe की एग्जाम्पल है। तो अब हमें जो फॉर्मूलाज हैं वो डेवलप करने हैं Organ Pipe के लिए कि भाई Organ Pipe जो है किस तरीके से अपने फॉर्मूलाज को इन्वेंट करेगा और किस तरीके से उनको अप्लाई करके हम उसमें आवाज़ें प्रोड्यूस करवा सकते हैं। खैर, तो अब अगर Organ Pipe की बात करें तो Organ Pipe हमारे पास दो कैटेगरीज में डिवाइड हो जाते हैं, जिनमें से एक कैटेगरी होती है open pipe और दूसरी कैटेगरी होती है closed pipe। अच्छा, closed pipe का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि दोनों साइड क्लोज होंगी, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अगर दोनों साइड क्लोज कर दी तो हवा कहाँ से ब्लो करेंगे उसमें आप। Open pipe में दोनों साइड्स ओपन रखी जाती हैं और closed pipe में एक साइड ओपन है तो एक साइड क्या हो जाएगी, क्लोज हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, ये बात मैं आपको लास्ट टाइम बता चुका था कि भी नॉर्मली आपके पास जो लूप्स में वेव बनती है, अगर तो जिसके एजेस हैं वो फिक्स्ड हैं तो वहाँ पे बनेगा नोड, लेकिन अगर वो फ्री टू मूव है तो वहाँ पे क्या बनता है, एंटी नोड। इसी तरीके से आप समझ सकते हैं ये जो दोनों साइड्स हैं वो ओपन है, फ्री टू मूव है, तो यहाँ पर जब भी कुछ बनेगा वो हमेशा एंटी नोड ही होगा। यहाँ पर ये ओपन है तो ये क्या बनेगा, एंटी नोड, यहाँ पर ये क्लोज है तो ये क्या बनेगा, नोड बनेगा। ठीक बात है। तो इस तरीके से नॉर्मली यहाँ पर जो है काम होता है। अच्छा, अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे आपका जो है कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए वो ये कि भाई हम यहाँ पे साउंड की बात कर रहे हैं। साउंड के अंदर होता है क्या बच्चों, साउंड के अंदर कभी भी क्रस्ट ट्रफ नहीं बन सकता, उसकी जगह पे बनता है कंप्रेशन, रेयरफैक्शन, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन। लेकिन जब मैं इसको सॉल्व कराना शुरू करूंगा तो आपको ये बात यहाँ पे दिखेगी कि मैं यहाँ पे लूप्स बनाऊंगा, और आप जानते हैं कि जो लूप्स होते हैं basically are composed of crest and trough, यानी कि आप कह सकते हैं जो एक लूप होता है उसमें एक जगह पे अगर क्रस्ट बन रहा होता है तो उसी के नीचे उसका ट्रफ भी बन रहा होता है। तो साउंड अगर एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है तो वो लूप्स कैसे बनाएगा? तो असल में होता ही है, यहाँ पर जब हम प्लॉटिंग करते हैं तो यहाँ पर हम लोग क्रस्ट ट्रफ की प्लॉटिंग नहीं करते, यहाँ पर हम लोग कंप्रेशन रेयरफैक्शन की प्लॉटिंग नहीं करते। असल में यहाँ पर हम एक ग्राफ की वेरिएशन प्लॉट कर रहे होते हैं और ये ग्राफ की वेरिएशन होती है प्रेशर और आप कह सकते हैं डिस्टेंस के लिहाज से या टाइम के लिहाज से। अब मैं इसको इस तरह समझा देता हूँ, जिस जगह भी कंप्रेशन होती है वहाँ प्रेशर हो जाता है हाई, और जिस जगह रेयरफैक्शन होती है वहाँ प्रेशर हो जाता है लो, और फिर जिस जगह कंप्रेशन होती है वहाँ पे प्रेशर जो है हो जाता है हाई, और फिर जिस जगह कम-, अ, रेयरफैक्शन होता है वहाँ प्रेशर हो जाता है लो एंड सो ऑन। तो ये जो प्रेशर वेरिएशंस होती हैं ये हम यहाँ पे जो है प्लॉट करने जा रहे हैं, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पे क्रस्ट रफ वेव्स बन रही हैं, अपना ट्रांसवर्स वेव बन रही हैं, लेकिन असल में यहाँ पे ट्रांसवर्स वेव नहीं बन रही, हो लॉन्गिट्यूडनल पे ही रहा है सारा काम, लेकिन बस कंप्रेशन रेयरफैक्शन से ज़्यादा आसान होता है समझना इस क्रस्ट रफ को, तभी यहाँ पर जो लूप्स हैं वो विद रिस्पेक्ट टू प्रेशर बनाए जाते हैं। तो बस आप इतनी सी बात याद रखें, जिस जगह पे कंप्रेशन होगी वहाँ पर जो है ये वाली अपर साइड बन जाएगी, और जिस जगह पे रेयरफैक्शन होगी वहाँ पर जो है ये लोअर साइड बन जाएगी। अपर साइड का मतलब होता है पॉजिटिव प्रेशर यानी कि हाई प्रेशर, लोअर साइड का मतलब होता है नेगेटिव प्रेशर। नेगेटिव प्रेशर कुछ नहीं होता, वैक्यूम होता है, तो वो कितना हद तक नेगेटिव हो चुका है उसको ये रिप्रेजेंट करता है। खैर, अब अगर ओपन और Closed Pipe की बात करें हम लोग, तो हम लोगों ने बिल्कुल वैसा ही काम करना है जैसे हमने स्ट्रिंग में किया था, यानी कि हमें बनाने हैं एक लूप के लिए, दो लूप के लिए, तीन लूप के लिए एंड सो ऑन, ठीक है। तो अब अगर मैं आपको यहाँ पे मल्टीपल लूप्स बना के दिखाऊं तो पहले कुछ ओपन पाइप्स बना लेते हैं और फिर कुछ Closed Pipes बना लेते हैं। अच्छा, एक चीज़ हम फिक्स कर देते हैं पहले की तरह से, इन सब की जो लेंथ है उसे मैं कह देता हूँ कि ये लेंथ है एल, ताकि यूनिफॉर्मिटी रहे पहले वाले केस से। अब यहाँ पर जो पाइप्स होते हैं वो ओपन बनते हैं, तो इंटरमीडिएट भी होंगे कुछ, मतलब कंप्लीट कोई लूप नहीं होगा यहाँ पे। अगर एक लूप बन रहा है तो यहाँ पर एक लूप भी बनता है, जैसे मैंने आपसे कहा था एंड्स पे एंटी नोड्स बनेंगे, तो आप देख सकते हैं ये होता है भाई एक लूप, अगर इसको कर दूं तो ये हो जाएगा आधा लूप, और अगर इसको यूं कर दूं तो ये हो जाएगा आधे का आधा। तो ये जो लूप होता है बेसिकली ये आपके पास होता है कितना, लैम्डा बाय टू, और अगर मैं खाली इसके इतने हिस्से की बात करूं, इस वाले हिस्से की, तो ये हो जाएगा लैम्डा बाय फोर। तो हम बस यहीं पे काम खत्म कर देते हैं। तो ये हो जाएगा लैम्डा बाय फोर, ये हो जाएगा lambda by four, lambda by four, lambda by four, add करो तो लैम्डा बाय टू बनता है और ये एक लूप बन जाता है। या आप इसको देख सकते हैं, अगर मैं इसको उठा के यहाँ पे रख दूँ तो ये बिल्कुल एक सिंपल से लूप की जो है एग्जाम्पल या शेप में जो है आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे दो लूप्स बनाऊं, यानी कि दो लूप्स बनेंगे कैसे, आपको कुछ नहीं करना, आपने वेव की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देना है, यानी कि जो आप हवा ब्लो कर रहे हैं, अगर आप तेजी से ब्लो करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो अपने आप को इस तरह डिस्ट्रीब्यूट कर लेगी कि उसके लूप्स बढ़ जाएंगे। अब इतने बढ़ाने हैं कि एक लूप के बजाय दो लूप बने इस तरह से, ठीक है। तो देखेंगे ये लैम्डा बाय टू हो गया, ये लैम्डा बाय फोर, ये लैम्डा बाय फोर, ये दोनों मिलके एक लैम्डा बाय टू हो गए, एक दूसरा लैम्डा बाय टू, दो लूप्स बन गए। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पर देखूं।
तो ये लूप जो है इस तरह से एक्ट करेगी, ठीक है भाई। तो ये नॉर्मली यहाँ पे काम हो रहा होता है। लेकिन अगर यही वाली हरकत हम क्लोज पाइप्स में करें तो क्लोज पाइप में काम कुछ इस तरह से होगा। यहाँ पर एक लूप नहीं बनता बल्कि पार्शियल लूप बनता है, लेकिन हम उसको एक ही लूप कंसिडर करते हैं, वो इस तरह से बनता है जो कि होता है लैम्डा बाय फोर। यहाँ पे ओपन एंड है तो एंटी नोड बन रहा है, यहाँ पे क्लोज तो ये क्लोज एंड बन गया। अब अगर मैं इसके लूप्स बढ़ाऊँ तो इसका लूप इस तरह से बढ़ेगा, एक पार्शियल होगा और एक कंप्लीट होगा। इस तरह से अगर हम दो लूप्स बनाएं तो दो लूप्स इस तरह से बनेंगे इसके फिर, ठीक है। अब हम इनके फॉर्मूलाज डेवलप करने हैं, काम इनके अंदर बिल्कुल वैसे ही होगा। यहाँ पर दोनों की कौन सी फ्रीक्वेंसी होगी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी। यहाँ पर इनका सेकंड हार्मोनिक आएगा और यहाँ पर इनका थर्ड हार्मोनिक आएगा। लेकिन मसला सिर्फ इतना सा है कि क्या इनके फॉर्मूलाज वही होंगे जो पहले वाले थे? हाँ, ऐसा हो भी सकता है और ऐसा नहीं भी हो सकता। अब एक सिंपल सी लॉजिक क्रिएट करते हैं। आपको मैंने स्ट्रिंग वाले केस में समझाया था कि स्ट्रिंग वाले केस में जो स्टार्टिंग थी वो नोड से होती थी और जो एंडिंग थी वो नोड पे होती थी। नोड से नोड तक का जो डिस्टेंस होता है वो होता है लैम्डा बाय टू। यहाँ पर जो स्टार्टिंग है और जो एंडिंग है वो एंटी नोड से एंटी नोड तक होती है और एंटी नोड से एंटी नोड तक का जो डिस्टेंस है वो एग्जैक्टली लैम्डा बाय टू होता है। इसका मतलब यहाँ पर जो डिफरेंस था और जो यहाँ पे डिफरेंस है वो सेम है। सो इट मीन्स जो फॉर्मूलाज यहाँ पर काम करते हैं एग्जैक्टली वही फॉर्मूलाज यहाँ पे भी काम करेंगे। अब यहाँ के जो नॉर्मल फ्रीक्वेंसी का जनरलाइज फॉर्मूला था वो था F N is equals to N F one, वो यहाँ पर एप्लीकेबल हो जाएगा। यहाँ पे जो एंथ वेवलेंथ का फॉर्मूला था वो था टू एल अपॉन एन, वो भी यहाँ पर एप्लीकेबल हो जाएगा। तो इसका मतलब open pipe आए या स्ट्रिंग आए उसके फॉर्मूलाज में किसी किस्म का कोई रद्दोबदल या चेंजिंग नहीं है। लेकिन क्लोज पाइप में थोड़ी सी परेशानी है। वो परेशानी सिर्फ इतनी सी है, अगर आप देखो स्टार्टिंग एंटी नोड से हो रही है, एंडिंग नोड पे हो रही है। और हम जानते हैं अगर हमने नोड से एंटी नोड से नोड तक जाना है या नोड से एंटी नोड तक आना है तो जो डिस्टेंस है वो लैम्डा बाय फोर होता है। तो अब यहाँ पे फॉर्मूलाज जो हैं वो चेंज हो जाएंगे। कैसे चेंज हो जाएंगे, आए थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अब अगर आप देखो तो इस लेंथ में कितने लैम्डा बाय फोर आ रहे हैं, लैम्डा बाय टू आ रहे हैं या लैम्डा बाय फोर आ रहे हैं, लैम्डा बाय फोर आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो लेंथ है वो बराबर है लैम्डा बाय फोर के, तो एक लैम्डा बराबर हो जाएगा फोर एल के। इसी तरह से अब अगर मैं इसकी फ्रीक्वेंसी निकालूं तो वो बन जाएगी वी अपॉन लैम्डा, लैम्डा की जगह पे आ जाएगा फोर एल। तो आप देख सकते हैं इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला अलग है एज कंपेयर टू दिस। इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी वही होती है जो स्ट्रिंग की थी, यानी कि वी अपॉन टू एल, लेकिन यहाँ पे कितना आ रहा है अभी वी अपॉन फोर एल, ठीक है। इसी तरह से इसके जो हार्मोनिक्स होते हैं उनका जनरलाइज फॉर्मूला भी ये नहीं होगा, कुछ और होगा। और वो कुछ और क्या होगा, वो कुछ और ये होगा, F N is equals to two N minus one into F one, F N is equals to two N minus one into F one. अब इनके मैं थोड़े से हार्मोनिक्स आपको बना के दिखाता हूँ। अगर मैं ये वाला काम यहाँ पे शुरू करूँ तो भाई फॉर एग्जाम्पल एफ वन तो हमें पता है किसके बराबर था, वी अपॉन फोर एल के बराबर था। लेकिन अगर मैं एफ टू निकालूं, open pipe में एफ टू निकालो तो टू एफ वन होता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे होगा टू टू ज़ा फोर माइनस वन, यानी कि F two is equals to three F one. अब अगर एफ थ्री निकालें तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस वन, यानी कि फाइव एफ वन। अब अगर एफ फोर निकालें तो ये हो जाएगा सेवन एफ वन, एफ फाइव निकालें तो ये हो जाएगा नाइन एफ वन। तो अब अगर आप थोड़ा सा इस बात पे गौर करें, क्योंकि ये चीज़ आपसे पूछी जा सकती है कि भाई जो हार्मोनिक्स होते हैं open pipe के वो किस ऑर्डर में होते हैं, तो वो इंटीजर फॉर्म में होते हैं, one two three four five seven eight, जहाँ तक जा रहा है वहाँ तक जाता रहता है। लेकिन यहाँ पे जितने भी हार्मोनिक्स आ रहे हैं these are the odd multiples. तो हम कह सकते हैं कि जितने भी closed pipe के हार्मोनिक्स होते हैं वो सबके सब होते हैं ऑड मल्टीपल्स। और इसी तरह से अगर हम इसकी जनरलाइज वेवलेंथ निकालें तो इसकी nth wavelength का फॉर्मूला हो जाएगा फोर एल अपॉन एन, जिस तरह से यहाँ पे होता था टू एल अपॉन एन। और एन हम सब जानते हैं बेसिकली क्या होते हैं, नंबर ऑफ लूप्स होते हैं। ठीक हो गया। तो यहाँ पर इनकी जो बेसिकली फॉर्मुलेशन है वो ख़त्म हो जाती है। अब एक आखिरी बात मैं आपको बताऊं, वो ये, अगर आप कंपेयर करें open pipe की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को और closed pipe की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को, और अगर आप दोनों को डिवाइड कर दें तो आपको एक सिंपल सा रिलेशन मिलेगा कि भाई fundamental frequency of open pipe divide by fundamental frequency of close pipe. O और सी मैंने डिफरेंशिएट करने के लिए लगा दिया। इसका फॉर्मूला होता है वी अपॉन टू एल, इसका फॉर्मूला होता है वी अपॉन फोर एल। सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा टू। अब ये दो डिनोमिनेटर्स हैं तो ये रेसिप्रोकल होके ऊपर आ जाएगा, तो ये कुछ यूं दिखेगा आपको टू, ये डिवाइड कर दे जाके मल्टीप्लाई तो मिल जाएगा fundamental of open is two times of the fundamental of close. तो अब अगर आपके पास किसी एग्जाम में आपको सिर्फ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी दे दी जाए closed pipe की और आपसे open pipe की फ्रीक्वेंसी पूछे without giving any further data, तो आपके दिमाग में बस ये रिलेशन होना चाहिए कि भाई जो open pipe की फंडामेंटल है वो क्लोज का डबल होती है, या यूं भी कह सकता हूँ कि जो क्लोज की फंडामेंटल है वो ओपन का हाफ होती है। आई बात समझ में? तो इस तरीके से इन सबको हम ट्रीट आउट कर सकते हैं और इन सब पे हम बात कर सकते हैं। तो ये सारे हमारे पास जनरलाइज फॉर्मूलाज हो गए, इनको अच्छी तरह से याद करें ताकि जब हम इनके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करें तो आपको उनको समझने में बहुत आसानी हो। तो इस वीडियो के लिए इतना ही बच्चों, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।